नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा भारतीय नेवी के नए कॉर्वेट जहाज के बारे में। लेकिन मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कॉर्वेट के अलावा और कितनी प्रकार के शिप्स होते हैं, फ्रिगेट क्या है, क्रूजर क्या है, एयरक्राफ्ट कैरियर्स क्या है और इन सब में फर्क क्या होता है, ये मैं आपको बताऊंगा विद एग्जाम्पल। तो काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहेगा आपके लिए। आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेक्चर्स के पीडीएफ इन टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं जहां पर मैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की एक नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूं। शाम छह बजे आज इसका पहला lecture होगा। Link is in the first comment below. सात जून को भारत सरकार की defence एक्विजिशन काउंसिल ने यह अनाउंसमेंट किया कि तीन प्रकार के नए इक्विपमेंट या मिलिट्री प्लेटफॉर्म्स लाए जाएंगे एयरफोर्स, नेवी और आर्मी के लिए, जिसमें नेवी को मिलेगा new generation corvettes, eight new generation corvettes लाए जाएंगे, बनाए जाएंगे। सेकंड, आर्मर्ड व्हीकल्स जो कि इंडियन आर्मी के लिए हैं, and Sukhoi thirty MKI fighter aircraft के इंजन्स को बनाया जाएगा एयरफोर्स के लिए। 76,000 करोड़ रुपीस के ये अनाउंसमेंट भारत की defence इंडस्ट्री के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे हमारा विदेशी रक्षा निर्यात पर, I am sorry, आयात पर जो खर्च होता है वो काफी कम होगा। अगर आप भारत के रक्षा आयातों को देखेंगे तो हिस्टोरिकली हम रशिया पर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट रहे हैं। एक समय ऐसा था जब हमारा 80% defence इंपोर्ट रशिया से आता था और लगातार ये परसेंटेज कम होता जा रहा है। पिछले 10 सालों में इसमें भारी गिरावट आई है। So from a high of about 80% अब ये आ चुका है लगभग 30% के आसपास। और दूसरे देशों पर निर्भरता खैर बढ़ रही है, जैसे कि आप देखेंगे फ्रांस है, यूएस है, इसराइल, इन देशों पर हमारी निर्भरता बढ़ रही है। तो अब भारत केवल एक देश रशिया पर अपने रक्षा जरूरतों के लिए निर्भर नहीं है। हालांकि ये भी कोई आदर्श स्थिति नहीं है कि हम फ्रांस, इसराइल और यूएस पर अपनी डिपेंडेंस बढ़ा रहे हैं, वहां से इंपोर्ट बढ़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी एक देश पर निर्भर होने से बेहतर है कि 3, 4, 5 देश हों जहां से हम अपने defence नीड्स को पूरा करें, क्योंकि उस स्थिति में दूसरे हमारे पास विकल्प ऑप्शंस हमेशा खुले रहते हैं। आइए अब बात करते हैं मॉडर्न Naval ships के क्लासिफिकेशन के बारे में। तो देखिए, क्लासिफिकेशन पिछले 300 सालों में काफी बदलता आया है। 18-19 सेंचुरी से जब से नेवी की इंपॉर्टेंस बढ़ गई है, इंग्लैंड ने कॉलोनियलिज्म को बढ़ाया ही नेवी के दम पर था, तो नेवल जहाजों का एक क्लासिफिकेशन शुरू होता है और ये क्लासिफिकेशन वर्ल्ड वॉर टू तक काफी हद तक सॉलिडिफाई हो चुका है, लेकिन उसके बाद उसमें कुछ बदलाव आए हैं। आज के समय की अगर हम बात करें तो मोटे तौर पर पांच तरह के कैटेगरीज होती हैं जहाजों की। सबसे पहला है उसमें एयरक्राफ्ट कैरियर। तो नाम से ही आपको पता चल रहा है ये एक ऐसा युद्धपोत है जो साइज में बहुत बड़ा है, और बड़ा इसीलिए है क्योंकि इस पर हमें एयरक्राफ्ट को लैंड कराना है, तो फाइटर जेट्स इस पर लैंड कर सकते हैं, एक प्रॉपर रनवे बना हुआ है। तो एयरक्राफ्ट कैरियर एक चलता फिरता एयरफोर्स बेस है जिसे आप दुनिया में कहीं भी तैनात कर सकते हो। तो यूएस को जब अफगानिस्तान और इराक पर हमले करने थे तो उन्होंने कुछ नहीं किया, बस अपने इस तरह के कुछ जहाज लाए और उन्हें लाकर अरेबियन सी में तैनात कर दिया, इंटरनेशनल वाटर्स में माइंड you, और वहां से ये अपने हवाई जहाज उड़ाकर अफगानिस्तान पर और इराक पर बम गिराते थे। तो ये एयरक्राफ्ट कैरियर दुनिया के आठ देश जिनके पास ये मौजूद है उन्हें बहुत ही अलग तरह की कैपेबिलिटी देता है। भारत के पास भी है एयरक्राफ्ट कैरियर, तो मान लो भारत को कल को यूरोप में कोई लड़ाई लड़नी है तो हम हमारी सेना को वहां पर भेजेंगे, वो बहुत ही ज्योग्राफिकली प्रॉब्लमेटिक रहेगा, पहुंचने में समय लगेगा, हो सकता है ना भी पहुंच पाए, लेकिन एयरक्राफ्ट कैरियर तुरंत पहुंच सकता है। एक दो महीने के अंदर आप एयरक्राफ्ट कैरियर को दुनिया में कहीं भी पहुंचा सकते हैं। मान लो हाइपोथेटिकली हमें स्पेन पर हमला करना है, अटलांटिक ओशन में स्पेन के तट से 200 किलोमीटर दूर ले जाकर इसे खड़ा कर दिया और वहां से हवाई जहाज उड़ाकर स्पेन पर बम गिराने शुरू कर दिए। तो एयरक्राफ्ट कैरियर जो है ये दुनिया में सबसे महंगे जहाज होते हैं, इन्हें ऑपरेट करने का खर्चा बहुत आता है, बहुत सारे लोग चाहिए इन्हें हैंडल करने के लिए, man power, skilled man power चाहिए, और इसीलिए दुनिया में केवल आठ देश हैं जो इसे अभी ऑपरेट करते हैं, and India is one of them. आपके लिए एक सवाल है, कमेंट में मुझे ये बताओ कि भारत इस वक्त कौन सा नया एयरक्राफ्ट कैरियर बना रहा है विच इज अंडर कंस्ट्रक्शन और शायद कुछ ही समय में लॉन्च भी हो जाएगा, उसका नाम आप मुझे नीचे कमेंट में बताएंगे। और यूएस की जो नेवी है उसके पास सबसे ज्यादा एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं। दूसरे तरीके जहाज होते हैं एम्फीबियस असॉल्ट शिप। ये भी साइज में काफी बड़े हैं, इसीलिए अगेन ज्यादातर देशों के पास ये कैपेसिटी नहीं है कि एम्फीबियस शिप्स को ऑपरेट करे, बहुत ही कम देश इन्हें ऑपरेट करते हैं। एम्फीबियस का मतलब यह है कि ये पानी और जमीन दोनों पर ऑपरेट कर सकते हैं। तो जमीन पर क्या इसके पहिए लग जाएंगे, व्हील्स लग जाएंगे, कार की तरह चलेगा? जी नहीं। एम्फीबियस का मतलब यह है कि ये एक ऐसा बड़ा जहाज है जो डीप ओशन में ऑपरेट करता है, लेकिन समुद्र तट के बिल्कुल निकट जाकर हमला करने की कैपेसिटी इसमें होती है, क्योंकि ये अपने अंदर छोटी छोटी बोट्स को समाहित कर सकता है, हेलीकॉप्टर्स को रख सकता है। तो क्या होता है कि देखो ये बड़े जहाज समुद्र तट के बिल्कुल निकट नहीं जाते हैं, अनटिल अनलेस कोई बहुत गहरा पोर्ट नहीं है, वरना ये जमीन में टकरा जाएंगे नीचे। समुद्र का जो बीच के किनारे वाला एरिया होता है वो इतना गहरा नहीं होता है। तो ऐसे में ये कुछ किलोमीटर दूर खड़े रहते हैं समुद्र में और वहां से ये छोटी छोटी बोट्स या हेलीकॉप्टर्स को लॉन्च कर सकते हैं जिससे जमीन पर हमला किया जा सके। इसीलिए इन्हें एम्फीबियस असॉल्ट शिप कहा जाता है। यूएसएस इओजीमा का ये फोटोग्राफ है, ये यूएस का एक बहुत बड़ा एम्फीबियस असॉल्ट शिप है। तीसरी कैटेगरी है क्रूजर्स और डिस्ट्रॉयर्स की। अब क्रूजर और डिस्ट्रॉयर को मैं एक ही कैटेगरी में मान रहा हूं क्योंकि डिस्ट्रॉयर कुछ नहीं है, एक छोटा क्रूजर है। क्रूजर्स वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू में बहुत पॉपुलर थे और क्रूजर एक ऐसा जहाज है जिसको आप नॉर्मली एक नेवी के साथ एसोसिएट करते हैं। तो जब आपसे कोई कहता है कि नेवी का जहाज, तो आपके दिमाग में क्या इमेज आती है? एक ऐसा जहाज जो डीप ओशन में जा सके, अटलांटिक ओशन, इंडियन ओशन, कहीं पर भी जा सके, उसमें बड़ी बड़ी गन्स लगी हुई हो, उसके पास मिसाइल फायर करने की कैपेबिलिटी हो, तो वो सारी कैपेबिलिटीज होती है क्रूजर के पास। तो ये थोड़े बड़े जहाज हैं। In fact most modern day navies जो ऑपरेट करती हैं जहाज, वो या तो डिस्ट्रॉयर्स हैं, उनके पास सबसे बड़े जो जहाज हैं वो डिस्ट्रॉयर या क्रूजर्स हैं। हालांकि क्रूजर जो नाम है अब वो चलन से थोड़ा बाहर हो गया है क्योंकि ज्यादातर देश डिस्ट्रॉयर ही कहते हैं उन्हें, और कोई एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है कि कितना बड़ा जहाज क्रूजर कहलाएगा और उसे आप कितना छोटा कर दोगे तो डिस्ट्रॉयर कहलाएगा। तो पहले होते थे क्रूजर्स और धीरे धीरे वर्ल्ड वॉर टू के बाद में कई देशों ने उनकी साइज छोटी करनी शुरू कर दी, तो उन्हें डिस्ट्रॉयर कहा जाने लगा। तो जैसे कि नाम से आपको पता चल रहा है, ये दुश्मन देश की कैपेसिटी को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। इन जहाजों के पास क्या कैपेबिलिटीज हैं? तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट कैपेबिलिटी इनकी होती है आर्टिलरी गन। आर्टिलरी गन यानी कि एक ऐसी तोप जैसे बोफोर्स तोप है जिसे हम जमीन पर इस्तेमाल करते हैं, तो उसी प्रकार की कुछ गन्स होती हैं जो इन जहाजों के ऊपर बांधी गई हैं। एक ट्रेडिशनल सेंस में नेवी का काम यही होता था कि इन तोपों को, इन बंदूकों को, बड़ी बड़ी आर्टिलरी गन्स को स्थिर ना रखकर दुनिया में कहीं भी ट्रांसपोर्ट किया जा सके। That was the primary objective of a navy. यही काम होता था नेवी का। अगर आप जैसे पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन जैसी फिल्में देखेंगे तो उनमें आप देखेंगे कि वो तोप जो है वो जहाज के साइड से निकलती हैं और एक दूसरे पर फायर करती हैं। तो अब वो मॉडर्न डे में ऐसी नजर आती हैं ये तोपें। यहाँ पर एक छोटा सा टरेट आपको नजर आ रहा होगा, ये किसी भी दिशा में घूम सकता है, 360 डिग्री घूम जाते हैं टरेट्स और कहीं पर भी हमला कर सकते हैं। Okay, so they have artillery guns, radar facility होती है ताकि कोई भी आने वाले हवाई जहाज जो इन पर हमला करना चाहते हैं उन्हें डिटेक्ट किया जा सके, और छोटी मोटी मिसाइल्स भी इनसे लॉन्च हो जाती हैं। तो क्रूजर्स के पास वो कैपेसिटी है जो आमतौर पर आप नेवी से एसोसिएट करते हैं। जब मैं आपको कहता हूं कि नेवी का जहाज, तो आपके दिमाग में ऐसी इमेज आती है ना कि एक ऐसा जहाज जो दुश्मन देश पर कहीं पर भी जाकर हमला कर सकता है, पानी के मार्ग से ओशन सीज को, समुद्र को क्रॉस करते हुए कहीं भी पहुंच जाए, तो वो होता है क्रूजर। तो in the traditional way of thinking एक क्रूजर एक ऐसा जहाज था जो अपने देश के निकट नहीं बल्कि दूर ओशंस में, समुद्र में कहीं पर भी जाकर ऑपरेट करके दुश्मन पर हमला कर सकता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होता है, उसका कारण बताता हूं क्या है। तो आज के समय में क्रूजर्स, डिस्ट्रॉयर्स ये इंडिपेंडेंटली ऑपरेट नहीं करते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम एक फ्लीट जाती है। फ्लीट का मतलब है कि बहुत सारे जहाज एक साथ होते हैं, जिसमें एक एयरक्राफ्ट कैरियर हो सकता है, चार पांच डिस्ट्रॉयर्स हो सकते हैं, दो तीन सबमरीन होंगी। तो ये दस जहाज एक साथ ऑपरेट करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम्स, ठीक है। और इसी को हम कहते हैं blue water capability. Blue water navy उसी को कहा जाता है जो बड़े ओशंस पर, जैसे यूएस की नेवी है तो यूएस की नेवी इंडिया के आसपास या फिर अफगानिस्तान के आसपास ऑपरेट कर रही थी because it had blue water capabilities. Bharat के पास भी है क्योंकि हमारे पास भी एक एयरक्राफ्ट कैरियर है, बहुत सारे नेवी के जहाज हैं जो उसको अकंपनी कर सकते हैं। तो ये क्रूजर्स और डिस्ट्रॉयर काफी इंपॉर्टेंट होते हैं और ये बड़े जहाज हैं। तो आज के समय कोई भी नेवी में सबसे बड़ा जहाज जो होता है वो डिस्ट्रॉयर होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि एम्फीबियस और एयरक्राफ्ट कैरियर्स ये बहुत ही कम नेवीज के पास हैं। Most of the navies today today they have destroyer, और ज्यादातर नेवीज के पास बड़े बड़े डिस्ट्रॉयर ही हैं। भारत के पास भी काफी अच्छे डिस्ट्रॉयर्स हैं। We have the Kolkata class stealth guided missile destroyers. इसमें मल्टीपल जहाज होते हैं। क्लास का मतलब होता है कि एक तरह के जहाज, तो कोलकाता क्लास में तीन चार तरह के डिस्ट्रॉयर्स होंगे, दिल्ली क्लास में तीन चार तरह के ये एक ही एक तरह के या एक जनरेशन के डिस्ट्रॉयर्स होंगे। फिर आता है Rajput class guided missile destroyer, ये सोवियत काशिन क्लास है। तो यहां पर आप देख सकते हो डिस्ट्रॉयर में ये गन लगी हुई है, रेडार लगे हुए हैं बड़े बड़े, और ये मिसाइल्स भी लॉन्च कर सकता है, ठीक है। तो ये एक टिपिकल डिस्ट्रॉयर है। कई डिस्ट्रॉयर्स आजकल हेलीकॉप्टर के लिए भी फैसिलिटी रखते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हो एक हेलीकॉप्टर भी लैंड कर सकता है। सो इंडिया में एटलीस्ट जो ये हमारा राजपूत क्लास डिस्ट्रॉयर है, इसके पास हेलीकॉप्टर की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। Okay, most of the destroyers have that capability. फिर आता है फ्रिगेट। अब दिखने में आपको फ्रिगेट और डिस्ट्रॉयर में कोई ज्यादा फर्क नजर नहीं आएगा और ये सच्चाई है। तो फ्रिगेट थोड़ा छोटा डिस्ट्रॉयर है और कुछ नहीं है। Frigates are a little small destroyers. तो सबसे बड़े क्रूजर, फिर आते हैं डिस्ट्रॉयर और फिर आते हैं फ्रिगेट। ठीक है, तो फ्रिगेट भी अच्छी खासी मारक क्षमता रखता है, इसमें भी मल्टीपल गन्स होती हैं, रेडार्स हैं, हेलीकॉप्टर्स लैंड हो सकते हैं। तो भारत में शिवालिक क्लास के जो फ्रिगेट्स हैं ये काफी अच्छे ऑपरेट होते हैं। Brahmaputra class guided missile frigates हैं, इसमें भी मिसाइल्स लॉन्च हो सकती हैं और ये ब्रह्मपुत्र क्लास का एक फ्रिगेट यहाँ पर नजर आ रहा है। तो अब आप फोटो में ध्यान से देखोगे तो इनकी साइज थोड़ी थोड़ी छोटी होती जा रही है। जो क्रूजर और डिस्ट्रॉयर का साइज था उससे थोड़ा सा छोटा इनका साइज है। ये गोदावरी क्लास का गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट है और इनको ऑपरेट करने के लिए लोग भी कम चाहिए। लेकिन एक प्रॉब्लम भी है कि फ्रिगेट बहुत दूर तक ऑपरेट अकेला नहीं कर सकता। मान लो इस पर हमला हो जाए तो इसको अपने आप को बचाने की जो कैपेसिटी है हर तरह के सबमरीन अटैक वगैरह से, वो इतनी ज्यादा कैपेसिटीज नहीं होती। ठीक है, फिर आता है Talwar class stealth guided missile frigate. तो ये थोड़ा सा नया फ्रिगेट है हमारा। तो एक बार फिर से हम देख लेते हैं, क्रूजर ये सबसे बड़े जहाज होते हैं जिनके पास अच्छी मारक क्षमता होती है। थोड़े छोटे क्रूजर्स को हम कहते हैं डिस्ट्रॉयर। सबसे कॉमन जहाज डिस्ट्रॉयर है आज के समय में। Then we have the frigates. ठीक है, तो फ्रिगेट और डिस्ट्रॉयर ये किसी भी मॉडर्न डे नेवी का कोर बनाते हैं। सबसे ज्यादा हमारे पास भी डिस्ट्रॉयर और फ्रिगेट्स ही हैं। कोई भी नेवी उठाकर आप देख लो, किसी के भी चाइना के, यूएस के, यूके की नेवी के बारे में आप अगर उनके शिप्स को देखेंगे तो they have the most number of destroyers and frigates. Cruiser कम होते हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर बहुत ही कम होते हैं और नंबर ऑफ शिप्स डिस्ट्रॉयर या फ्रिगेट का ज्यादा होता है। लेकिन अब धीरे धीरे एक और क्लास डेवलप होगी, वो होगी कॉर्वेट। ठीक है, अभी कॉर्वेट पे आने से पहले मैं आपको कुछ लिटोरल शिप्स के बारे में बताना चाहता हूं। अब ये स्पेसिफिकली कोई अलग कैटेगरी नहीं है। लिटोरल का सिंपल मीनिंग ये होता है कि जो अपने समुद्र तट के निकट ऑपरेट कर सके। तो ये ऐसे जहाज हैं जो डीप वाटर कैपेबिलिटीज नहीं रखते, इनको आप ओशंस में या हाई सीज पर नहीं भेज सकते। भारत से हमला करने के लिए अफ्रीका या अमेरिका या यूरोप तक नहीं भेजा जा सकता इन्हें। ये मोस्टली हमारी तट रेखा के आसपास ही ऑपरेट करते हैं। So these are littoral combat ships. इनका अलग ऑपरेशंस में इस्तेमाल होता है, जैसे कि हाँ, मान लीजिए कोई पायरेसी, एंटी पायरेसी ऑपरेशंस वगैरह है तो उनमें इनका इस्तेमाल हो सकता है। ऐसा नहीं है कि अमेरिका से लड़ाई हो जाए तो इसको भेज देंगे लिटोरल कॉम्बैट शिप, उसमें ये काम नहीं आएगा। ठीक है, फिर कुछ अन्य तरह के जहाज भी होते हैं जो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग एक अलग कैटेगरी उन्हें मैं नहीं बता सकता, बट ठीक है जानकारी के लिए आपको बता देता हूँ। ये पुराने हो गए हैं, अब इतने इस्तेमाल नहीं होते हैं। माइन प्लांटर, माइंस क्या होती हैं? तो जैसे धरती पर माइन बिछाई जाती है जिस पर आपने पांव रखा और हटाया तो वो ब्लास्ट हो जाएगा, वैसी ही माइंस समुद्र में भी पहले बिछाई जाती थी, आज भी बिछाई जाती हैं। तो इन माइंस के आसपास अगर कोई जहाज निकल रहा है तो नीचे वो ब्लास्ट होगा और पूरा जहाज डूब सक, डूब सकता है। तो ये माइंस वर्ल्ड वॉर टू में बहुत कॉमन थी। तो माइंस को प्लांट करने के लिए ऐसे जहाज होते थे और फिर इन माइंस को हटाने के लिए माइन स्वीपर होते थे। तो जिन्होंने वो पुराना गेम खेला है माइन स्वीपर, उनको समझ में आ गया होगा कि क्या क्यों ये गेम इस तरह का नाम दिया गया था। तो ये माइन स्वीपर और माइन प्लांटर दो तरह के जहाज हैं। अभी रिसेंटली इनका इस्तेमाल किया जा रहा है यूक्रेन वाले युद्ध में। तो रशिया कह रहा है कि यूक्रेन ने खुद अपनी माइन, अपने पोर्ट्स में, अपने बंदरगाहों के आसपास ये माइंस डाली हैं ताकि हमारे रशिया के जहाज ना आ सकें। और यूक्रेन कह रहा है कि नहीं, रशिया ने ये माइंस डाली हैं ताकि हमारे देश से एक्सपोर्ट ना हो सके दूसरे देशों को अनाज, जिसके कारण पूरी दुनिया में एक फूड क्राइसिस आ जाएगा। तो इसीलिए अभी ये माइंस या माइन वाले जहाज न्यूज में थे। देन अनदर कैटेगरी जो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग एक शिप नहीं है, एक जहाज नहीं है, लेकिन नेवी में बहुत काम का है, वो है सबमरीन। तो सबमरीन आप सभी जानते ही होंगे, एक इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है जो पानी के नीचे जा सकता है, इसमें से आप टॉर्पीडोज लॉन्च कर सकते हैं, बहुत तरह के मिसाइल्स लॉन्च कर सकते हैं। तो सबमरीन्स की अपनी बहुत सारे यूजेस होते हैं, ये बिना दिखे कहीं पर भी पहुंच सकती है। हालांकि हालांकि इनको भी डिटेक्ट करने के तरीके होते हैं, there are radars and other sensors, sound sensors वगैरह होते हैं, लेकिन फिर भी सबमरीन काफी हद तक नॉन डिटेक्टेबल होती हैं। ओके, भारत में अरिहंत क्लास सबमरीन जो है इसके पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है और दुनिया में बहुत कम देश हैं जिनकी सबमरीन से न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च करी जा सकती है। तो न्यूक्लियर कैपेसिटी वाली अरिहंत क्लास सबमरीन भारत के पास है। शिशुमार क्लास भी है भारत के पास, इस क्लास की भी बहुत सारी सबमरीन्स है। सिंधु घोष ये भी एक इंपॉर्टेंट सबमरीन है। And then the latest is Kalvari, तो कलवारी क्लास की सबमरीन्स भी काफी मॉडर्न और अच्छी सबमरीन्स हैं भारत के पास। इन सभी जहाजों को डिस्कस करने के बाद अब हम आते हैं कॉर्वेट्स पर। तो मैंने आपको बताया था कि क्रूजर, डिस्ट्रॉयर, फ्रिगेट, इसके बाद आते हैं कॉर्वेट। तो क्रूजर को अभी हटा दो, मोस्ट मॉडर्न डे नेवीज इनका इस्तेमाल नहीं करती। डिस्ट्रॉयर, फ्रिगेट और कॉर्वेट्स, ये तीन सबसे कोर जहाज होते हैं किसी भी नेवी के। इन तीनों के पास मारक क्षमता होती है। मारक क्षमता का मतलब है कि ये किसी दूसरे जहाज पर, नेवी पर हमला कर सकते हैं। इनके पास वॉर, वॉर की कैपेबिलिटी है, लड़ाई में इस्तेमाल होने का इनके पास मादा है। क्योंकि देखो बहुत सारी छोटी बोट्स भी होती हैं, पेट्रोलिंग वगैरह के लिए इस्तेमाल होती हैं, 10-20 किलोमीटर तक उन्हें समुद्र में ले जा सकते हो, लेकिन उनके पास मिसाइल्स नहीं है, आर्टिलरी गन्स नहीं है, ये सारी कैपेसिटी नहीं होती है। तो डिस्ट्रॉयर बड़े हैं, फ्रिगेट थोड़े छोटे हैं, कॉर्वेट सबसे छोटा है। और छोटे होने का इसको फायदा ये मिलता है कि ये आसानी से मैन्यूवर किया जा सकता है। ठीक है, इसके पास बहुत ही फास्ट मैन्यूवरेबिलिटी होती है, यानी कि तुरंत इसे आप मोड़ सकते हो। अब मोड़ने का फायदा क्या है, समुद्र इतना बड़ा है, आप सोच रहे हो कि सर कहाँ जगह की प्रॉब्लम आ गई कि इसे अचानक कट मारना पड़ रहा है। तो देखो कट मारने की कैपेसिटी कहाँ काम आती है, जब दूसरे आप पर हमला कर रहे हैं, तो कोई हवाई जहाज से बमबारी हो रही है, तो ऐसे में इसको कॉर्वेट को तुरंत ही मोड़ा जा सकता है, एक से दूसरे डायरेक्शन में ले जाया जा सकता है, जिससे ये दुश्मन जहाजों के हमले से बच जाता है। So they are highly agile. Agile का मतलब है कि इनको तुरंत कहीं भी मोड़ सकते हो। तो ये बस वैसी ही बात है कि एक आप चला रहे हैं बस, तो क्रूजर को समझ लीजिए आप एक बस की तरह है, ठीक है। उसके बाद जो डिस्ट्रॉयर्स हैं, चलो डिस्ट्रॉयर और क्रूजर दोनों को बस मान लो। Frigate would be something like a car, तो एक आप कार चला रहे हैं, और कॉर्वेट चलाना मतलब हो गया एक बाइक। तो एक बाइक की तरह इसमें धूम मचाते हुए आप कहीं भी निकल सकते हैं, कट मारते हुए ट्रैफिक में से निकल जाएंगे, उसी तरह से दुश्मन के बीच में से भी निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये कॉर्वेट्स का फायदा होता है। एक टिपिकल मॉडर्न डे कॉर्वेट कुछ इस प्रकार का नजर आता है, आपको दिखने में ही ये काफी अलग लग रहा होगा। स्वीडन का विस्बी क्लास स्टेल्थ कॉर्वेट है ये।
और कॉर्वेट्स के बहुत सारे इस्तेमाल हैं, इनको मिसाइल बोट के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, सबमरीन्स के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है, coastal patrol and fast attack naval vessels. तो कॉर्वेट को जैसे चाहो आप उसको इस्तेमाल में ले सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसका यही वाला यूज है, फास्ट अटैक नेवल वेसल्स। तो क्योंकि ये छोटा है तो इसकी स्पीड भी ज्यादा होती है, तो ये फास्ट ट्रैवल कर लेता है लंबे डिस्टेंसेस को और कहीं पर भी अटैक करने पहुंच सकता है। कॉर्वेट टर्म आता है फ्रेंच नेवी से, फ्रेंच शब्द है कॉर्वेट, और 19वीं और 18वीं शताब्दी में इस प्रकार के कॉर्वेट जहाज होते थे जिनमें बहुत सारे सेल्स हैं। तो आपने जो पुरानी फिल्मों में इस तर, इस प्रकार के अगर जहाज देखे हैं जो छोटे से जहाज हैं और बड़े बड़े इनमें ये सेल्स लगे हुए हैं, तो वो कॉर्वेट होते थे। तो इतने सारे सेल लगाने का मकसद ही यही होता था कि इसको तुरंत एक से दूसरी जगह ले जाया जा सके। जो शब्द कॉर्वेट है वो भी फ्रेंच ओरिजिन का है, फ्रेंच और डच ओरिजिन का। और आप में से जो गाड़ियों के शौकीन है उन्हें पता होगा कि एक कार आती है जिसका नाम है कॉर्वेट। तो कार के नाम के पीछे जहाज को कॉर्वेट नहीं कहते हैं, जहाज फास्ट होते थे उसी के नाम के पीछे कार का नाम कॉर्वेट रखा गया था, because it was a very fast car. Okay, अब मुझे बताइएगा कमेंट में कि कॉर्वेट अभी भी बनती है या बंद हो गई। मतलब मेरे बचपन में तो बहुत फेमस कार हुआ करती थी Corvette. I don't know whether it is still manufactured और नॉट। हाँ, कॉर्वेट जहाज जो है इनमें बदलाव ये आया ट्वेंटी सेंचुरी में कि ये सेल वगैरह सब हट गए, डीजल इंजन आने के बाद सब कुछ डीजल इंजन पर चलता है और उसके कारण अब इस प्रकार के नहीं होते हैं कॉर्वेट, अब ऐसा नजर आता है कॉर्वेट जहाज। ठीक है, तो वर्ल्ड वॉर टू में कॉर्वेट्स का बहुत इस्तेमाल हुआ था, खास करके सबमरीन्स के खिलाफ, क्योंकि ये बहुत ही फास्ट होते हैं और छोटे होते हैं, तो एक तो क्या रिस्क कम है, तो डिस्ट्रॉयर और क्रूजर के साथ इन्हें भेजा जाता था कि आप चारों तरफ उनके घूमते रहना ताकि कोई सबमरीन आकर हमला ना कर दे। तो मान लो आपने दो बड़े बड़े क्रूजर या डिस्ट्रॉयर भेज दिए, उनके साथ तीन चार छोटे छोटे कॉर्वेट भेज दो जो थोड़े दूर पर एक प्रकार से बॉडीगार्ड का काम करते हुए चलते हैं, ताकि कोई भी सबमरीन इधर से आकर यहां से आकर हमला ना कर दे। 21वीं सदी में मोस्टली कॉर्वेट्स 2000 टन तक के होते हैं, इससे ऊपर के जहाजों को कॉर्वेट नहीं कहा जाता। कॉर्वेट जहाज उन देशों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जिनके पास बड़े बड़े समुद्र नहीं है ऑपरेट करने के लिए, जैसे कि फिनलैंड, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया। अब इन्हें क्या करना है, अपनी नेवी केवल ये बाल्टिक सी में चलानी है, थोड़ा बहुत चलो मान लो कभी अटलांटिक ओशन की तरफ निकल गए, पर इनका मेन काम क्या होगा, इस एरिया को सिक्योर करना। तो बड़े जहाज इनके लिए काम के नहीं, काम के नहीं है, इनको चाहिए छोटे जहाज। तो ये वाले जो देश हैं ये मोस्टली कॉर्वेट्स बनाते हैं। तो स्वीडन, फिनलैंड, नॉर्वे, इनकी नेवीज के पास बहुत अच्छे अच्छे कॉर्वेट्स हैं। रीजन आपको अब समझ में आ गया होगा। भारत की नेवी के पास भी कई सारे कॉर्वेट्स हैं, ऐसा नहीं है कि हम पहली बार कॉर्वेट खरीद रहे हैं या बना रहे हैं। तो भारत ने पहले कुछ कॉर्वेट्स खरीदे थे, लेकिन जो लेटेस्ट कमोर्ता क्लास कॉर्वेट्स हैं हमारी नेवी में जो ऑपरेशनल हैं, ये हमने खुद बनाए हैं। ठीक है, तो ये एक टिपिकल कॉर्वेट है, this is a Kamorta class corvette. इसको प्रोजेक्ट 28 भी कहा गया था, ये भी याद रख लो, कभी-कभी क्वेश्चन को डिफिकल्ट बनाने के लिए इस तरह से पूछ लिया जाता है, प्रोजेक्ट 28 क्या था, प्रोजेक्ट 31 क्या था। तो हमारे पास कितनी कैटेगरीज के कॉर्वेट हैं, वीर क्लास, खुकरी क्लास, कोरा, अभय और लेटेस्ट है कमोर्ता। तो कितने हो गए ये, 8, 4, 12, 16, 19 और 4, तो 23 कॉर्वेट्स ऑलरेडी हमारे पास हैं नेवी के पास। और अब हम नए जनरेशन के कॉर्वेट्स को लॉन्च करने जा रहे हैं। कमोर्ता क्लास को 2014 में नेवी में शामिल करना शुरू किया गया था और 2020 में लास्ट कमोर्ता क्लास कॉर्वेट शामिल हुआ है।
और इनकी खासियत ये थी कि ये भारत में बनाए गए थे, कोलकाता में गार्डन रीच शिप बिल्डर्स ने इन्हें बनाया था और बीईएल ने भी कई सारे इंडिजिनस यानी कि भारत में बने सिस्टम्स इनमें लागू किए थे या इंस्टॉल किए थे। सबसे इंपॉर्टेंट है Shikari sensor and processing system. तो इनका सेंसर और प्रोसेसिंग सिस्टम बहुत एडवांस्ड है, इसीलिए ये सबमरीन्स के खिलाफ बहुत इफेक्टिव है। दूसरा, bomber and electronic warfare suites also manufactured by BEL, इसको कहते हैं अजंता। फिर है Sanket electronic warfare system, Kavach decoy launchers. तो ये सारे जो नाम है इनको ध्यान में रखो, कभी एसएससी या स्टेट पीसीएस में भी पूछे जा सकते हैं, सीडीएस के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और यूपीएससी भी पूछ सकता है, ठीक है। तो शिकारी, अजंता, संकेत, कवच, ये सब नाम है इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स के जो इन्हें कमोर्ता क्लास में इस्तेमाल किया गया था। कमोर्ता क्लास की जो कॉर्वेट्स हैं चारों के नाम याद रख लो, INS Kamorta, INS Kavaratti, INS Kadmatt और आईएनएस किल्टन। अब ये नाम सारे किनके पीछे रखे गए हैं? तो अंडमान निकोबार आइलैंड्स में कुछ द्वीप हैं, उनके द्वीप के नाम के पीछे इनका नाम रखा गया है। इन फोटोग्राफ्स में आप ध्यान दोगे तो कॉर्वेट की साइज अगेन आप देख सकते हैं, छोटी है compare to frigates, compare to destroyers. Of course ये बहुत छोटा है, इसीलिए तुरंत ये मैन्यूवर किया जा सकता है, इन्हें मोड़ा जा सकता है किसी भी दिशा में। फास्ट होते हैं थोड़े से, स्पीड अच्छी होती है इनकी और कैपेसिटी इनके पास भी अच्छी खासी है। लेकिन इनकी जो आर्टिलरी गन्स हैं वो इतनी बड़ी नहीं है। यहाँ पर आप नोटिस करोगे तो डिस्ट्रॉयर जितनी बड़ी आर्टिलरी गन्स या मिसाइल्स लॉन्च करने की कैपेसिटी इनके पास नहीं होती है। वो डिपेंड करता है, आप आप लगा भी सकते हो, बट वो कंट्री टू कंट्री वेरी करता है। पर इनके जो ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स हैं, रेडार्स हैं, ये बहुत एडवांस्ड होते हैं। तो यहाँ पर यही इसका मकसद है। तो अब हम नए जनरेशन कॉर्वेट्स को ला रहे हैं और ये भारत में बनाए जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि डिजाइन भी इंडिया में किया जाएगा और बनाया भी भारत में जाएगा। तो नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट के लिए ओपन बिड्स लाई जाएंगी, ये भी एक नया प्रोसेस होगा। ओपन बिड का मतलब है कि प्राइवेट प्लेयर्स भी आकर नेवी के सामने अपना प्रस्ताव रख सकते हैं। पहले क्या होता था कि जैसे सरकार सिलेक्ट कर लेती थी कि गार्डन शिप बिल्डर्स बनाएंगे कोलकाता में सारे कमोर्ता क्लास के कॉर्वेट्स और वही बनाता था, there was no open bidding. लेकिन अब ये जो नए कॉर्वेट्स हैं इसमें प्राइवेट प्लेयर्स भी आकर बना सकते हैं और डिजाइनिंग और कंस्ट्रक्शन सब कुछ भारत में होगा। ये नए कॉर्वेट्स खुकरी और कोरा को रिप्लेस कर देंगे, तो बाद में अभय, कमोर्ता और जो भी ये नए जनरेशन को नाम रखा जाएगा, तो ये वाले कॉर्वेट्स हमारे पास मौजूद रहेंगे। क्या फिलहाल ये कॉर्वेट बनने स्टार्ट हो गए? जी नहीं, बनने शुरू नहीं हुए हैं। अभी defence एक्विजिशन काउंसिल ने केवल एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी, एओएन नाम का एक ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर होता है, वो कर लिया है, यानी कि इसकी जरूरत है, एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी लेटर जारी हो चुका है और अब इनके लिए जो बिडिंग की प्रक्रिया है वो आएगी। तो नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट्स आएंगे, ये तय हो चुका है, ठीक है। अभी बनने स्टार्ट नहीं हुए हैं, बट येस बनाए जाएंगे। तो over the period of next seven to eight years आप देखेंगे कि धीरे धीरे ये नए कॉर्वेट्स एक के बाद एक लॉन्च होंगे।
और इनका कॉस्ट आने वाला है थर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ रुपीस। और ये जो न्यू जनरेशन corvettes हैं ये और ज्यादा नए रोल्स में इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जैसे surveillance mission, escort operation. Escort मैंने आपको बताया ब्लू वाटर नेवी में क्या होता है, बड़े जहाजों को छोटे जहाज एस्कॉर्ट करते हैं, क्योंकि एयरक्राफ्ट कैरियर अपने आप अपना बचाव सबमरीन से नहीं कर सकता है, उसे ये carvettes और फ्रिगेट्स की आवश्यकता होती है। और यही होता है फ्लीट में, फ्लीट इसी तरह से ऑपरेट करती है। Deterrence, surface action group operations, search and attack, coastal defence, तो इन सभी के लिए इन carvettes का इस्तेमाल किया जाएगा। और जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूं कि ये सारे नए carvettes भारत में ही डिजाइन किए जाएंगे और यहीं पर इन्हें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के द्वारा बनाया जाएगा। आत्मनिर्भर भारत और Sagar, security and growth for all in the region, इन दोनों इनिशिएटिव को बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा इन नए कॉर्वेट से। अगर आपको ये lecture अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में अपना फीडबैक भी आप दे सकते हैं। अगर यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो देश के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy प्लेटफॉर्म पर लाइव पढ़ाते हैं। इसको प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करने के बहुत सारे रीजंस हैं, कई सारे टॉपर्स भी इस बार 2021 के एग्जाम में हमारे प्लेटफॉर्म से थे। कोई भी आपको डाउट है तैयारी से रिलेटेड, कौन सा कोर्स आपके लिए बेस्ट है, किस तरह से तैयारी शुरू करी जाए, कब मैं, मैं बैचेस ज्वाइन करूं, ये सारे डाउट्स आपके इस फोन नंबर पर हल हो जाएंगे। Seven eight two five eight six zero zero nine five, इस नंबर पर आपको सिर्फ कॉल करना है, दैट्स इट। आइकॉनिक और प्लस दो प्रकार के Subscriptions हैं, इन सभी के प्राइसेस आप यहाँ देख सकते हैं। जितने भी Subscription मॉडल हैं इन सब में आपको टेन परसेंट सीधा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप MAHIPAL कोड का इस्तेमाल करते हो, तो जो प्राइस है वो टेन परसेंट गिर जाएगा। आइकॉनिक Subscription के कुछ अपने बेनिफिट्स हैं, वन ऑन वन मेंटरशिप आपको यहाँ मिलेगी, ऑप्शनल के भी Subscription प्लान्स अवेलेबल हैं। ईएमआई पर आप सारे कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। हर हफ्ते नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, you can join these batches. और अभी एक स्पेशल हमारा ऑफर चल रहा है, if you get a one year Subscription, एक साल का Subscription आप लेते हो, छह महीने आपको एक्सटेंडेड वैलिडिटी मिल जाएगी। डाउट्स के लिए हमने अलग से सेशंस करवाने स्टार्ट कर दिए हैं। ऑप्शनल के अभी अभी बहुत सारे नए बैचेस लॉन्च हुए हैं, so join these batches. Hindi English दोनों में स्टार्ट हुए हैं, मल्टीपल ऑप्शनल के बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। तो जब आप कॉम्बो Subscription लेते हो तो उसमें आपको जीएस और ऑप्शनल दोनों की क्लासेस एक साथ मिलती हैं और ऑप्शनल के इन बैचेस को आप ज्वाइन कर पाएंगे। Pathfinder का वीकली current affairs टेस्ट होता है शनिवार शाम पांच बजे, इसमें अमेजॉन गिफ्ट वाउचर्स भी इस बार आप जीत सकते हैं, so please take part in this. Combat हर रविवार की तरह सुबह ग्यारह बजे होगा, इसमें हिस्सा लेकर आप स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। और इस बार के बहुत सारे टॉपर्स ने कॉम्बैट में स्कॉलरशिप जीती थी, उनके नाम और रैंक यहाँ पर आप देख सकते हैं। You can also watch their interviews, they are there on our channels on Pathfinder as well as Let's Crack UPSC CSE. Thank you very much, have a great day.